आज मैं आपके साथ afgani salwar का ये न्यू डिज़ाइन शेयर करने वाली हूँ, जो अभी काफ़ी ट्रेंड में है। इसमें मैंने इस तरीके से प्लेट्स बनाई है, आगे नाड़े वाला बेल्ट बनाया है, पीछे इलास्टिक लगाया है। तो सारी डिटेल्स जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, RR Fashion Point पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। अब कपड़े को पहले मैंने लंबाई में फ़ोल्ड किया है, उसके बाद इस तरीके से चौड़ाई में फ़ोल्ड कर लें। अब ये फोर फोल्ड है, यहाँ से मैंने यही आसन रखा है मीडियम साइज़ के लिए, मगर आपको हैवी साइज़ में बनाना है तो इसमें हम साइड से कलियाँ लगाएंगे। अब देखिए इसमें मुझे साइड में पॉकेट लगाना है, इसलिए खुली हुई साइड मैंने अपनी तरफ रख ली है। salwar की जो टोटल लंबाई है, तैयार लंबाई, वो मुझे 39 इंच चाहिए, तो यहाँ हम 39 इंच पे ही निशान लगाएंगे। अगर इसी पैटर्न में आप बिना पॉकेट के salwar बनाना चाहते हैं तो हमें सिंपल salwar जैसे ही Cutting करनी है। अब देखिए यहाँ बंद वाली साइड पर हम क्रॉच का निशान लगाएंगे। ये मीडियम साइज़ के लिए है तो क्रॉच की लंबाई यहाँ 13 इंच रहेगी, उसमें 1 इंच का ऊपर बेल्ट आएगा, तो 12 इंच पे मैंने निशान लगाया है। 2.5 इंच अंदर की तरफ इस तरीके से ले लें, 2.5 इंच चौड़ी यहाँ पर हमें क्रॉच बनानी है। यहाँ क्रॉच का शेप दे दें। अब क्रॉच से लेके नीचे हमें मोरी तक निशान लगाना है। देखिए यहाँ मोरी की जो चौड़ाई है वो कितनी रहेगी। तैयार मोरी मुझे 7 इंच चाहिए तो उसमें करीब मैंने 10 इंच एक्स्ट्रा लिया है। यहाँ 17 इंच पे निशान लगा दें। अब क्रॉच से लेके मोरी तक इन दोनों निशानों को इस तरीके से मिलाएं और इस salwar की Cutting कर लें। और आप भी इसी टाइप का फैब्रिक परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर हमें व्हाट्सअप करें। Cutting करने के बाद देखिए यहाँ जो मोरी है, यहाँ हम प्लेट्स बनाएंगे तो प्लेट्स की जो लंबाई है वो 4 इंच रहेगी, तो पूरे में इस तरीके से 4 इंच पे निशान लगा दें। ये salwar के 4 पल्ले हैं तो चारों में ही हमें इस तरीके से 4 इंच पे निशान लगाना है। तो जब हम यहाँ प्लेट्स बनाएंगे तो हमें ध्यान रहेगा कि हमें यहाँ तक ही प्लेट्स की लंबाई रखनी है। अब हम stitching स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ये फ्रंट पैनल उठाया है, कोई भी दो पैनल्स उठाएं। ये पहले हम फ्रंट पैनल को तैयार करेंगे। तो अब हम पहले इसे क्रॉच को सिलाई लगाकर और बंद कर लेंगे। अब यहाँ साइड में मुझे पॉकेट लगाना है। राइट साइड में मैं पॉकेट लगा रही हूँ। तो पॉकेट लगाने के लिए देखिए इस तरीके से पहले 2 इंच छोड़ दें। 2 इंच छोड़ने के बाद यहाँ से हम पॉकेट का ओपनिंग रखेंगे, वो करीब 6 इंच लंबा रहेगा। तो 6 इंच तक इस तरीके से आधे इंच पे हमें सिलाई लगानी है। पॉकेट की Cutting मैंने कर रखी है, मैंने पहले भी पैंट के वीडियो में पॉकेट की Cutting बताई हुई है। पॉकेट का जो कपड़ा है वो मैंने 2 हिस्सों में कट किया है। तो एक हिस्से को इस तरीके से salwar के ऊपर की तरफ रखें और यहाँ से इसी शेप में हमें यहाँ सिलाई लगानी है। करीब आधा इंच अंदर की तरफ ले लें।
इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद दोनों कोनों पर हमें छोटे कट लगाने हैं। कट लगाने के बाद इस पॉकेट वाले कपड़े को पीछे की तरफ घुमा दें। देखिए इस तरीके से जो पॉकेट का ओपन साइड होता है वो तैयार हो चुका है। अब हमें पॉकेट तैयार करना है तो सेम साइज़ का जो मैंने दूसरा कपड़ा कट किया है उसको बिल्कुल इस तरीके से सामने रखें और इन दोनों को अंदर की तरफ से सिलाई लगाकर और जोड़ दें। अब पॉकेट का जो शेप है उसी शेप में हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद अब हमें इस पॉकेट को सीधा कर देना है। देखिए पॉकेट हमारा पूरा तैयार हो चुका है। यहाँ पर एक सिलाई लगाकर इस पॉकेट वाले कपड़े को salwar के कपड़े के साथ जोड़ दें। पॉकेट तैयार है, क्रॉच भी हमने बंद कर ली है। अब हम बेल्ट बनाएंगे। देखिए बेल्ट के लिए मैंने करीब ये चार इंच लंबा कपड़ा लिया है और इसकी जो चौड़ाई है वो जितनी भी कमर है, यहाँ बत्तीस इंच की कमर है, तो उसके लिए देखिए उसका आधा करेंगे तो सोलह आएगा। सोलह में हमें दो इंच लूजिंग देनी है और उसमें भी हमें सिलाई का ऐड करना है, तो टोटल लगभग मैंने ये बीस इंच लंबी पट्टी ली है। अब हम इसको बिल्कुल आधा आधा करके और बीच में से कट करेंगे। यहाँ पर हमें नाड़ा लगाना है, इसलिए हमने ये कट लगाया है। अगर आप नाड़ा पसंद नहीं करते तो आप ये बेल्ट एक साथ ही फ्रंट में लगा सकते हैं। यहाँ बीच में मैंने इस तरीके से कट लगाया है, इसको हमने एक इंच तक इस तरीके से खुला रखा है। यहाँ से हम नाड़े को पास करेंगे। देखिए इस बेल्ट को मैंने इस तरीके से पूरा रेडी कर लिया है। नाड़ा भी मैंने तैयार कर लिया है, इसको हमें इसके अंदर से पास करना है। देखिए बीच में से निकालना है। अब इसको आधा आधा कट कर लें। आधा नाड़ा बेल्ट के इस साइड जाएगा और दूसरा सामने वाली साइड जाएगा। अब नाड़ा यहाँ से निकल ना जाए इसलिए यहाँ पर एक बार इस तरीके से बाहर की तरफ से नॉट लगा दें।
अब हम इस बेल्ट को फ्रंट पैनल के साथ अटैच करेंगे। बेल्ट को मैंने नीचे की तरफ रखा है। अब देखिए जो नाड़े वाला हिस्सा है वो क्रॉच के बिल्कुल सामने आना चाहिए, तो बीच में जो salwar का एक्स्ट्रा कपड़ा है वहाँ पर हम प्लेट्स बनाएंगे। देखिए यहाँ लगभग तीन प्लेट्स बनेंगी, बस इससे ज़्यादा हमें नहीं बनानी है। तीन प्लेट्स इस तरीके से बनाकर अब जो नाड़े वाला हिस्सा है बेल्ट का और जो salwar का क्रॉच वाला हिस्सा है दोनों आमने सामने आने चाहिए, एक जगह पर मिलने चाहिए। अब यहाँ भी हम इस तरीके से प्लेट्स बना देंगे। प्लेट्स का जो फेस है दोनों का आमने सामने रखें। देखिए बेल्ट हमने लगा दिया है। अब बेल्ट को हम आगे की तरफ घुमाएंगे। इसे हमें एक इंच चौड़ा रखना है। देखिए जो नाड़े हैं उसको दोनों तरफ इस तरीके से घुमाएं। ये बेल्ट वाले कपड़े को भी मैंने पूरा इस तरीके से घुमाया है। अब हम सिलाई लगाकर इस बेल्ट को यहाँ तैयार करेंगे। देखिए salwar का जो फ्रंट वाला हिस्सा है वो पूरा हमने तैयार कर लिया है, साइड में पॉकेट भी लगा दिया है और ये नाड़े वाला बेल्ट भी तैयार कर लिया है। अब हम बैक पैनल के दो हिस्से उठाएंगे, उन दोनों को भी क्रॉच लाइन से बंद कर लें। अब यह इलास्टिक के लिए मैंने फिर से चार इंच चौड़ी पट्टी ली है। इसकी लंबाई देखिए कितनी रखनी है। ये जो salwar का आधा हिस्सा है इसके लगभग डेढ़ गुना हमें पट्टी लेनी है। देखिए इस तरीके से। अब इस पट्टी को भी हमें इस बैक पैनल के साथ जोड़ना है। यहाँ पर बीच का निशान लगा दें। अब ये जो बीच का निशान लगाया है और जो ये क्रॉच वाला हिस्सा है ये दोनों आमने सामने होने चाहिए। पहले इस बीच वाले हिस्से को सिलाई लगाकर और फिक्स कर लें, तो आपकी जो ये पट्टी यहाँ पर फिक्स करनी है दोनों साइड बराबर बैठेगी। अब देखिए यहाँ भी इन दोनों को हम आपस में जोड़ेंगे तो बीच में जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी हमें यहाँ भी प्लेट्स बनानी है। देखिए इस तरीके से मैंने बैक को तैयार कर लिया है। अब फ्रंट और बैक को आमने सामने रखें। यहाँ मैंने इस ऊपर वाली पट्टी पर सिंगल फोल्डिंग कर ली है। अब यहाँ इस salwar के जो साइड्स हैं वो बंद करने हैं। मोरी से लेके बिल्कुल कमर तक सिलाई लगाकर हमें इसे बंद करना है। मोरी से मैंने स्टार्ट किया है।
आधा इंच सिलाई में दबाएं। अब देखिए इलास्टिक हमें कितना लेना है, जितनी कमर की साइज़ है उसका आधा। बत्तीस इंच कमर के लिए मैंने सोलह इंच लंबा इलास्टिक लिया है। अब यहाँ इस तरीके से हमें इलास्टिक को फिक्स कर लेना है। अब देखिए बैक वाला जो कपड़ा था उसको मैंने आगे की तरफ घुमा दिया था, तो इस तरीके से जो कमर वाली सिलाई है उसमें ये सफाई बैठेगी। दोनों तरफ हमें इस तरीके से इलास्टिक को सिलाई लगाकर और बंद करना है। अब हम बैक में इलास्टिक लगाएंगे, तो ये पूरा कपड़ा इस तरीके से इस इलास्टिक के ऊपर कवर करें और बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगाएं। जैसे हम प्लाजो पैंट या किसी में भी इलास्टिक लगाते हैं, सेम उसी तरीके से हमें यहाँ इलास्टिक लगाना है। कपड़े को खींच के इस तरीके से पूरे में इक्वल कर लें और इसके ऊपर एक और सिलाई लगा दें। इस तरीके से ये यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। अब हम यहाँ पर प्लेट्स बनाएंगे। देखिए चार इंच पे हमने मोरी पर निशान लगा दिया था। अब इस तरीके से करीब डेढ़ से दो इंच पहले छोड़ दें और उसके बाद प्लेट्स बनाना स्टार्ट करें। चौथाई इंच चौड़ी मैंने यहाँ प्लेट बनाई है और उसके बाद एक एक इंच का गैप देते जाएं और इस तरीके से प्लेट्स बनाते जाएं। जब तक मोरी यहाँ पर हमें जितनी भी तैयार चाहिए उतनी नहीं आ जाती तब तक हमें ये प्लेट्स बनानी है। जैसे यहाँ मुझे सात इंच तैयार मोरी चाहिए तो मैंने इसे सोलह इंच चौड़ा रखा है, एक इंच सिलाई में भी जाएगा। अब देखिए प्लेट्स को मैंने अच्छे से आयरन कर लिया है, प्लेट्स तैयार हो चुकी हैं। अब यहाँ मोरी को तैयार करने के लिए मैंने ये बेल्ट रोल लिया है। कपड़े के ऊपर रखें, एक साइड से करीब आधा इंच कपड़ा छोड़ें और बाकी फोल्ड करके इस तरीके से सिलाई लगा दें। salwar के सीधे साइड में अब हम इस बुकरम वाली पट्टी को रखेंगे। अब जो आधा इंच हमने छोड़ा है वो आधा इंच हमें सिलाई में दबा देना है। सिलाई करने के बाद अब देखिए इस पट्टी को आप इस तरीके से घुमाएंगे तो जो ये salwar वाला कपड़ा है इसे भी यहाँ सिलाई लगाकर एक बार फिक्स कर लें। अब हम इस बुकरम वाली पट्टी को पूरा पीछे की तरफ घुमाएंगे और यहाँ किनारी पर सिलाई लगाकर इस मोरी को तैयार कर लेंगे। मोरी या पोंचा जो भी आप बोलते हैं।
उसे हम इस तरीके से तैयार करेंगे। salwar का जो दूसरा साइड है उसे भी सेम इसी तरीके से तैयार करना है। दोनों मोरी तैयार होने के बाद अब हम यहाँ salwar के जो मोरी है उसे बंद करेंगे। यहाँ तैयार मुझे मोरी सात इंच चाहिए तो सात इंच से हम ये सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। देखिए इस तरीके से एक मोरी से लेके दूसरी मोरी तक हमें ये सिलाई कंटिन्यू रखनी है और इन मोरी को बंद कर देना है। देखिए ये फैशन में चल रही जो salwar है वो तैयार हो चुकी है। आगे बेल्ट है, साइड में पॉकेट है, पीछे इलास्टिक मैंने लगाया है, नीचे मोरी में भी ये डिज़ाइन काफ़ी सुंदर लग रही है। आप इसे लॉन्ग कुर्ती या प्लेटेड कुर्ती के साथ ट्राई कर सकते हैं। आपको मेरा ये salwar design कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही फैशन अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching this video.